हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि घर पर धनिया के बीज कैसे लगाएं आसान तरीके से, जिससे चार पाँच दिन के अंदर आपका धनिया grow हो जाए। देखिए दोस्तों, ये हमारा धनिया है, कितना फ्रेश है, ऑर्गेनिक, हरी हरी पत्तियां देखिए दोस्तों। तो ये अभी सर्दियां चल गई दोस्तों, तो सर्दियों में धनिया आसानी से घर पर उगा सकते हैं हम, और उगने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा दोस्तों, पाँच से छः दिन लगेंगे। अगर सर्दियां नहीं होती, गर्मी होती तो गर्मियों में बहुत टाइम लगता है दोस्तों धनिया को उगने में, और अभी तो बहुत जल्दी आसानी से grow हो जाएगा, ये देख सकते हो आप। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहना, बताऊंगा मैं आपको कि धनिया कैसे लगाए अपन घर पर आसान तरीके से। तो चलते हैं आगे दोस्तों, बताता हूँ आपको कैसे लगाए धनिया। तो दोस्तों ये है हमारे धनिया का बीज, तो इसको मैं दुकान से ख़रीद के लेकर आया था, क्योंकि ये दूसरा धनिया है दोस्तों, हाइब्रिड वाला। इसको जितना काटेंगे उतनी इसके नई नई पत्तियां निकलेगी। कटवा धनिया है दोस्तों ये, इसको हमारे यहाँ कटवा धनी बोलते हैं, क्योंकि जितनी काटेंगे हम इसको उतनी नई नई पत्तियां निकलेगी, ये देख सकते हो। तो एक दूसरा धनिया और है, वो भी दिखाता हूँ आपको। ये दूसरा धनिया है दोस्तों, तो इसमें तो इसकी पत्तियों में बहुत खुशबू होती है, क्योंकि इसको है ना हम तोड़ेंगे, वैसे फूटेगा तो सही, नई नई पत्तियां तो निकलेगी इसके, लेकिन उतनी नहीं निकलेगी जितनी मैं पहले बताया था उस वाले बीज के निकलेगी। तो दोस्तों इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। अभी इस, इस वाले धनिया में ऐसी खुशबू आ रही है, तो इसके बीज भी आ जाते हैं। इसको हम अगर हम नहीं तोड़ेंगे तो इसके बीज तैयार हो जाएंगे। और जो मैंने पहले जो बीज बताया उसके है ना बीज नहीं आते, बहुत टाइम लगता है बीज आने में। तो हम दोनों तरह का धनिया लगाएंगे दोस्तों, मैंने दोनों तरह के बीज दिखाए आपको, तो दोनों लगाएंगे दोस्तों। तो इसको लगाने के लिए हमें पहले है ना इसको हम ऐसे आधा आधा भी कर सकते हैं, ये देख सकते हो आप, ये ऐसे ना आधे आधे बीज भी कर सकते हैं, ये किसी पत्थर वगैरह से नीचे घिस सकते हैं या फिर ऐसे भी डाल सकते हैं। तो दोनों तरीके से उग जाएगा दोस्तों ये। और इसको हम पानी वगैरह गीले कपड़े में किसी में नहीं रखेंगे दोस्तों, डायरेक्ट मिट्टी में डालेंगे। तो वीडियो में बने रहना एंड तक। चलो चलते हैं, लगाते हैं धनिया। तो दोस्तों ये देखिए, ये है धनिया और ये हमारी कुदाली। तो कुदाली से किया गड्ढा और इसमें डाल दिया धनिया और फिर डाल दी मिट्टी। तो अभी दोस्तों मिट्टी गीली है तो इसमें पानी की भी ज़रूरत नहीं होती। तो ये देखिए, ये भी डाल दिया। तो ऐसे हमें ना पूरा धनिया डाल देना है। तो दोस्तों मैं लगा रहा हूँ हमारे खलिहान में, गमले वगैरह में नहीं लगा रहा, क्योंकि हमारा खलिहान घर के पास ही है। तो खलिहान में लगाएंगे दोस्तों। ये देखिए ऐसे डाल देंगे इसको।
तो ये दो चार दिन में धनिया दिखने लग जाएगा हमको कि भाई उगने लग गया धनिया। ये देखिए, तो अभी दिखाऊंगा आपको जो मैंने पहले लगाया था, तो उसकी पत्तियां भी बड़ी बड़ी हो गई और वह उग के तैयार भी हो गया। ऐसे डालना है तो हम दोनों तरह के धनिया डाल देंगे दोस्तों यहाँ पर। ये देखिए हमारे खलिहान में, ये देखो ऐसे भी डाल सकते हैं। मैंने पहले वह जो बताया ना आपको, वह ऐसे डाल के ऐसे मिट्टी को ऐसे कुदाली से ऐसे कर दिया तो वो अंदर चला गया। अंदर जाते दोस्तों उग गया वह। ये देखिए मैंने ऐसे बिखेर दिया पहले, तो ये देखो, तो ये लगा दिया हमने धनिया। और दिखाता हूँ आपको अभी जो धनिया हमारे उगना शुरू हो गया। दोस्तों मैं यहाँ खलिहान में लगाता तो हूँ, लेकिन यहाँ पर हमारे ना मोर खा जाते हैं, धनिया वगैरह सबको खा जाते, तो इनका है ना जुगाड़ भी करना पड़ेगा मोरों से बचाने के लिए। ये देख सकते हो हमारा धनिया जो मैंने पहले लगाया था तो वो उगने लग गया है दोस्तों, ये देखो। तो दोस्तों ये वाला धनिया मैंने बहुत पहले लगा दिया था, तो देखिए ये तैयार हो गया तोड़ने के लिए। और पत्तियां भी देखिए कैसी बढ़िया बड़ी बड़ी है। तो दोस्तों मैंने जो अभी बताया ना वैसे ही ये लगाया था, पहले धनिया बिखेर दिया, फिर कुदाली से ऐसे कर दिया तो वो नीचे चला गया और फिर पानी पिला दिया, जिसमें ये उग गया, उग के तैयार हो गया दोस्तों। और अभी सर्दी आ गई तो सर्दियों में बहुत धनिया होता है, तो हमारे भी बहुत होगा दोस्तों। और धनिया के बिना तो सब्जी अच्छी नहीं लगती दोस्तों, धनिया के बिना सब्जी अधूरी है। तो सभी धनिया लगाने की कोशिश करते हैं दोस्तों, किसी के उग भी आता है या फिर ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों मैंने बताया जैसे लगा के देखना आप, तो एकदम बढ़िया फ्रेश धनिया उगेगा। ये देखिए अभी उग भी रहा है, ये देखिए दो दो पत्ती है इसके, अभी निकल भी रहा है। मैंने बाद में डाल दी इसमें, क्योंकि पहले वाले को मोर खा गए थे हमारे, तो मैंने बाद में डाला था ये वाला धनिया। तो देख सकते हो आप कैसा अच्छा धनिया है। तो दोस्तों जब ज़्यादा होता है तो हम भी यूज करते हैं और दूसरों को भी देते हैं यूज करने के लिए, क्योंकि इतने सारे धनिया को दोस्तों क्या करेंगे। और सर्दियों में तो वैसे भी चटनी वगैरह बनाने में धनिया बहुत काम आता है। तो हमारे ये देख सकते हो आप कितना सारा धनिया लगा हुआ है, और मैंने अभी फिर लगा दिया, तो वो भी कुछ ही दिनों में तैयार हो जाएगा दोस्तों। ये देखो, तो हम यहाँ से तोड़ के लेके जाते हैं रोज़ाना सब्जी में डालने के लिए। आज जब बड़ा हो जाएगा तो दूसरों को भी देंगे दोस्तों। अभी थोड़ा छोटा है ना, इस वजह से हम ही यूज करते हैं इसको। और सर्दियों में तो धनिए धनिया की बहुत सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, सब में धनिया की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। पर लेकिन दोस्तों सर्दियों में तो ऐसे ही उग जाता है धनिया, गर्मी में बरसात में टाइम लगता है उगने में, और उग भी आता है तो वो ज़्यादा चल नहीं पाता दोस्तों। तो ये देख के सर्दियों में मैंने बताया आप कैसे लगा सकते हो घर में किसी भी टप, गमले, बाल्टी वगैरह में ऐसे लगा सकते हो, मिट्टी डाल के, बढ़िया मुलायम मिट्टी हो। ये देख सकते हो हमारे कितनी मुलायम मिट्टी है। ये देखो ऐसे तोड़ते ही जा रही है, ऐसे हाथ में लेके ऐसे किया जिसमें ऐसे, नहीं तो अगर टाइट मिट्टी होगी तो दोस्तों उसमें इसके बीज उग नहीं पाएंगे दोस्तों, वहीं ख़राब हो जाएंगे, जर्मिनेट होकर अंदर ही ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि वह बाहर नहीं निकल पाएंगे ना, इस वजह से। तो ये देख सकते हो हमारा धनिया, चारों तरफ धनिया ही धनिया है। तो ये इधर लगाया था हमने पहले, और जो मैंने उधर लगाया ना तो उधर इधर तो ये देखिए मैंने इसे जुगाड़ कर रखा है, साड़ी वगैरह लगा रखी है, और उधर उधर भी लगानी पड़ेगी जब वो उगना शुरू हो जाएगा। पहले उगा था जिसको तो मोर खा गए, क्योंकि हमारे यहाँ पर नीम का पेड़ है ना, ये देख सकते हो नीम का पेड़ कितना बड़ा है। तो इस पर है ना मोर, पैरट वगैरह सभी पक्षी रहते हैं। ये देखो पैरट तो बैठे भी है वहाँ पर, ये देखो। तो सभी पक्षी रहते हैं ना दोस्तों। तो मोर जिसमें ज़्यादा खाते हैं ये हरी पत्ते वाली सब्जियाँ, इस वजह से हमने ना ये साड़ी लगा रखी है। और ये देखिए हमारा धनिया, अगर साड़ी नहीं लगाते दोस्तों तो अब तक पूरा धनिया चट कर जाते, मोर पूरा ही खा जाते। खाते तो है दोस्तों वो चोच से खाते ना, तो ये है ना जड़ें भी निकल आती है तो सूख जाता है, खाने में कोई ये नहीं है, क्योंकि ये तो जितना हम तोड़ेंगे उतनी नई नई पत्तियां निकलेगी, लेकिन वह चोच से खाते हैं ना तो ये जड़ें निकल आती है तो वो सूख जाता है हमारा धनिया। तो देख सकते हो हमारा धनिया, चारों तरफ धनिया ही धनिया है हमारे, ये देख सकते हो जैसे मैंने पहले बताया वैसे ही डाला था ये। तो देखिए कितना अच्छा धनिया हो गया। तो अब हम इसको तोड़ सकते हैं दोस्तों, क्योंकि इसके दो दो तीन तीन पत्तियां निकली है। तो अब इसको तोड़ के यूज भी कर सकते हैं चटनी वगैरह में, सब्जियों में, क्योंकि धनिया की तो खुशबू ही अलग होती है दोस्तों। ये देख सकते हो आप, अभी मेरे मिट्टी के हाथ हो रहे हैं, मैंने आपको मिट्टी बताई ना कि कैसी मिट्टी में लगाना चाहिए। तो ये दोस्तों इसमें हमने गोबर की खाद डाली थी, वो वाली मिट्टी है। तो गोबर की खाद से मिट्टी मुलायम होती है, कठोर नहीं होती दोस्तों, ये देख सकते हो। और कुछ खाद वगैरह नहीं डाला। और ये देखो मैं फिर दिखाता हूँ आपको, अभी ये धनिया, ये वाला धनिया निकल रहा है, ये देखो धनिया का बीज, आधा वाला बीज है दोस्तों। तो इसे लगाते अगर दो, दोस्तों एक बात बताऊं ना आपको, चींटियां होती है ना तो वह ऐसे अनाज वगैरह को स्टोर करती है, ले जाती है अपने बिल में। तो दोस्तों वो उसको टुकड़े करके रखती है ताकि वह बरसात में गीला होने पर उगे नहीं, जर्मिनेट नहीं हो। और दोस्तों जब वो धनिया को लेके जाती है तो उनको देखो कितना छोटा जीव है, तो उनको पता है कि धनिया के दो भाग करेंगे तो वो उग जाएगा, जर्मिनेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों वो चार भाग करती है धनिया का, ताकि बरसात में गीला होने पर वह उगे नहीं। तो देखिए छोटे से जीव में कितना दिमाग होता है, समझदारी होती है दोस्तों। और हम भी ऐसे है ना, इसके दो भाग करके या तो किसी पत्थर वगैरह से ऐसे घिस के दो कर सकते हैं या फिर एक को भी लगा सकते हैं। तो वह कैसे भी लगाए, दोनों तरह से उगेगा दोस्तों, आसानी से उगेगा सर्दियों में, क्योंकि सर्दियों में जो चीज़ लगाते हैं वो आसानी से उग जाती है दोस्तों। गर्मियों में टाइम लगता है थोड़ा धनिया को लगा, लगाने में और उग भी आता है। तो दोस्तों हमारी तरफ तो इतनी गर्मी पड़ती है, इतनी गर्मी पड़ती है कि हवा से ही सूख जाता है। लू पड़ती है ना, गर्मी के साथ लू भी चलती है, तो लू में ही सूख जाता है हमारा धनिया। तो गर्मी में हमारे धनिया बहुत कम होता है। अभी बरसात में तो देख सकते हो आप कितना धनिया है, मैं दिखा रहा हूँ आपको। अंदर बाहर सब तरफ ये, ये देखो साड़ियाँ लगा रखी है धनिया के लिए, सब्जी के लिए। मेथी पालक भी लगा हुआ है ना, तो इन पत्ते वाली सब्जियों को खा जाते हैं, इस वजह से हमने साड़ियाँ लगा रखी है। तो ये देखो धनिया। और दोस्तों इसके बहुत बहुत अच्छे गुण होते हैं, इसको हम ऐसे भी खा सकते हैं, हमारे शरीर के लिए बहुत हेल्दी होता है धनिया। ऐसे चटनी बनाकर, कच्ची चटनी बनाकर, ऐसे सिलबट्टे पर पीसकर, गांव का तो मज़ा ही अलग होता है। गांव में सब चटनियाँ वगैरह सिलबट्टे पर बनाते हैं दोस्तों, ऐसे पीस के बहुत अच्छी लगती है धनिया जीरा वगैरह डाल के। तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, चटनी बनाकर भी खा सकते हैं, सब्जी में डालकर भी खा सकते हैं। तो बहुत अच्छा खुशबू भी आती है इसमें, ये देख सकते हो। आपको मैं बताता हूँ पूरा धनिया हमारा, देखो कितना सारा धनिया लगा हुआ है। ये धनिया ही धनिया है। ये अभी बाद में डाला था, ये बाद में डाला था, तो ये उग रहा है। अभी इसके एक एक पत्ती निकली है। और ये पहले वाला है, ये देख सकते हो, ये इधर भी है। तो हमने ना पूरे वहाँ तक है ना धनिया ही धनिया लगा रखा है। तो धनिया की बहुत ज़रूरत होती है सर्दियों में, चटनी वगैरह सब्जी में सब में डालने के लिए धनिया की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों मैंने बताया जैसे आप भी लगा के देखना, तो आपके आसानी से धनिया उग जाएगा घर पर। गमले में लगाना, बाल्टी में लगाना, किसी में भी लगा सकते हो। इसको छोटे से छोटे इसमें भी लगा सकते हो ना, उसमें भी उग के तैयार हो जाएगा दोस्तों। अपने वो टोपली होती है ना सब्जी रखने की, टूटी फूटी जो भी टोपली होती है, तो उसमें अपन पॉलीथीन लगा के मिट्टी डाल के बढ़िया गोबर की खाद डाल के उसमें भी लगा सकते हैं, तो उसमें भी धनिया उग जाएगा दोस्तों। ये हमारे खलिहान है पास में, इस वजह से हम यहाँ खलिहान में लगाते हैं। अगर खलिहान नहीं होता दोस्तों तो मैं भी ऐसे ही जैसे आपको बता रहा हूँ ना, गमले में ऐसे इसमें लगाता दोस्तों। ये देखिए कचरा वो रखा है तो इसको हटा देते, नहीं तो धनिया तोड़ेंगे तो ये धनिया के साथ ही हमारे साथ जाएगा घर पे और सब्जी में चला जाएगा दोस्तों, इस वजह से इसको हटा देते। ये देखो तो दोस्तों अभी कुछ और दिखाता हूँ आपको, चलते हैं दूसरे धनिए की तरफ। दोस्तों ये है दूसरा धनिया, ये अभी उगना शुरू हुआ है क्योंकि ये मैंने लेट लगाया था दोस्तों। और इस पर मैंने अभी आज ही है ना राख डाली थी कंडे की और लकड़ी की, क्योंकि राख से भी अच्छे ये छोटे-छोटे जो मच्छर वगैरह होते हैं ना वो सब हट जाते हैं, नहीं तो वो धनिए को खा जाएंगे दोस्तों। क्योंकि राख बहुत अच्छी होती है पौधों के लिए, कैल्शियम वगैरह इसकी पूर्ति करती है पौधों को। तो ये देखिए मैंने राख डाली थी और यहाँ पर ये उगना शुरू हो गया। लेट वाला धनिया बाद में लगाया था क्योंकि पहले वाला पुराना हो जाएगा तो ये नया चल नया तैयार हो जाएगा दोस्तों। और अभी कुछ और दिखाता हूँ आपको धनिया ही धनिया। ये तो हमारे आलू है, आलू के साथ ही वो पहले दिखाया ना वो वाला धनिया लगाया था। और अभी फिर दिखाता हूँ आपको धनिया, ये देखिए ये लगाया था तो इसको है ना ये मोर खा गए। तो यहाँ पर अभी मेरे ने ना टाइम नहीं मिला, नहीं तो मैं कुछ जुगाड़ कर देता। और अभी जो मैंने धनिया लगाया आपको दिखाया ना, वो यहाँ पर लगाया दोस्तों। ये देख सकते हो मेरी कुदाली भी यहीं है। और ये धनिया के दोनों तरह के बीज है, फिर कुछ दिनों में फिर लगा देंगे दोस्तों, तो हमारा नया नया धनिया तैयार होता रहेगा। ये देखो तो दोस्तों अब हो गया हमारे धनिया कैसे लगाए, तो आप ज़रूर लगा के देखना, तो जल्दी उग के तैयार हो जाएगा आपका धनिया। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करना दोस्तों, और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। और आप भी घर पर लगा कर देखना धनिया, जल्दी उग के तैयार हो जाएगा। तो ये था हमारा वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।